Hijama के कितने सेशंस होने चाहिए? सो, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है जो सीखने के वक्त हम लोग को आता है कि Hijama का कैसा और कितने सेशंस हमको देने चाहिए। So according to me and my research जो मुझे लगता है कि Hijama के कम से कम किसी भी पेशेंट को तीन सेशन देने चाहिए अगर वो डिजीज़ स्पेसिफिक कोई चीज़ लेकर आता है। और मैक्सिमम आप जा सकते हैं सेवन सेशन तक। तीन सेशन मतलब तीन महीने में तीन सेशन, सात सेशन का मतलब होता है सेवन मंथ्स। अब इसको आप करेंगे कैसे? जैसे कि मान लीजिए कि आपके पास कोई आता है कोई भी एक बीमारी को लेकर, तो आप उसको सबसे पहले जो फर्स्ट सेशन देंगे वो आप देंगे जनरल बॉडी डिटॉक्स। ये आपका पहला सेशन होता है। तो जनरल बॉडी डिटॉक्स के अंदर आप सारे ऑर्गन्स को कवर करते हैं और ये ऑर्गन्स को डिटॉक्सिफाई करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर बैक में जितने भी ऑर्गन्स होते हैं अगर वो डिटॉक्सिफाई हो गए तो वो आपकी बॉडी को खुद ब खुद डिटॉक्सिफाई कर सकते हैं, क्योंकि वो वही उनका काम है। अगर आप लिवर और किडनी को देखें, लंग्स को देखें, ये बेसिकली डिटॉक्सिफिकेशन का काम करते हैं, पर क्योंकि इतने हैवी हो जाता है उनके लिए, और अगर हम उन चीज़ों को Hijama के थ्रू डिटॉक्सिफाई करना शुरू करें तो उनका लोड कम हो जाता है, और उनके लोड कम होने की वजह से बॉडी के अंदर एक तरीके की इम्यूनिटी की लेवल इंक्रीज़ हो जाती है और वो हमको दूसरी बीमारियों से बचाता है। तो मिनिमम सेशन आप ले सकते हो थ्री, मैक्सिमम आप जा सकते हो सात। आपको ये भी करना है कि आप इतना ड्रैग मत करो कि वो आपको नज़र आ रहा है कि Hijama से कोई बहुत मेजर डिफरेंस नहीं आ रहा है और ये ठीक नहीं हो सकता Hijama से, because you need to understand Hijama एक सर्टन लिमिट तक ही चलता है, उसके बियॉन्ड नहीं जा सकता है। हमको भी अपनी लिमिटेशंस पता होनी चाहिए, ठीक है। तो कम से कम तीन सेशन, मैक्सिमम सेवन। पर अगर आपके पास कोई हेल्दी इंडिविजुअल आता है और वो एक टाइम भी कराना चाहता है, वो बोलता है बस मुझे एक टाइम कराना है, तो कोई इशू नहीं है, आप उसको जनरल बॉडी डिटॉक्स दे सकते हो, सारे डिटॉक्स के पॉइंट, और आप उसको एक सिटिंग भी दे सकते हो। पर जब आप किसी के लिए प्लान बनाओगे, Hijama प्लान आप बोल सकते हो, तो Hijama प्लान में अगर आप डॉक्टर है, मेडिसिन दे सकते हो, तो आप मेडिसिन के साथ Hijama को ले सकते हो। अगर आप ब्यूटिशियन हैं या आप कॉस्मेटोलॉजिस्ट हैं तो आप उसके साथ बेसिकली ये है कि आप आपकी जो भी फील्ड है, हमारे पास क्योंकि डाइटिशियंस भी आते हैं, योगा टीचर्स भी आते हैं, योगा ट्रेनर्स आते हैं, कॉस्मेटोलॉजिस्ट आती है, डर्मेटोलॉजिस्ट आती है, Unani डॉक्टर्स आते हैं, आयुर्वेदिक डॉक्टर्स आते हैं, आप अपनी फील्ड के साथ उसको क्लब करके दे सकते हो। आप सिर्फ Hijama दे दोगे that will not suffice, maybe for some disease it can suffice, कुछ डिजीज Hijama से ठीक हो जाते हैं पूरी तरीके से, पर आप अपनी प्रैक्टिस के साथ इसको क्लब करके दे सकते हो और वो उससे ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। तो minimum three sessions, maximum you can go up to seven sessions. Thank you.